गाईक एक्टर ते डारेक्टर प्रमीश वर्मानू बीते कुछ दिन पहला गैंग्स्टर दिलप्रीत वल्लो गोलियां मारियां गईयां सी जिस तो बाद प्रमीश वर्मानू मोहाली दे फोटीस हस्पताल दे विच दाखल करवाया गया सी जिसनू देर रात तो बाद जेडा गाईक दिस्चार्ज किता गा इस वेले आसी मोजूदा मोहाली दे फोटीस हस्पताल दी एमर्जंसी दे बाहर जित्थे तो तुसी देख सकने हो कि इसे बिल्डिंग दे विच प्रमीश वर्मानू तीसरी मंजल ते रख्या गया सी गा ते दिलप्रीत सिंग वल्लो जड़ बाद प्रमीश वर्मा दी जड़ी हालत है नाजुक दसी जारे इसी पर बिती रात बारा वजगे पांजमिंट दे फोटीस हस्पताल दे विच्चों पारी सुरख्या बल दे नाल जड़ा हैगा प्रमीश वर्मानू इत्थों दी बाहर छुटी किती गई ते नाल ही एवी दस्या गया क्या कि पर मीश वर्मा दू किसे गुक्त था ते पुलीस वर्मा पत्याला अपने कार्दे विचने थे नाही ओह ओनौना दे पेरन्स मीडिया ते नाल कोई गाल बात कर रहarbeitे पर तो हान उदास दिये कि एहे मामला जादा तूल पकरदा जा रहे है क्योंकि गैंक्स्टर दिलप्रीत फेर फेस्बुक ते एक पोस्ट पाके कहा गया सीगा कि परमीश वर्मा खुद इस बारे जानकारी देनगे कि उसनों गोलियां क्यों मारियां गईयां सी ते नाल ही उसने चताबनी है दिती सी कि हले ता एहे गोलियां ता ट्रेलर सी 500 गोलियां जेकर लोड पई ता ओहो चलाओंगे ते लगातार एहे मिल रही है तमकियां तो बाद हले ता क्परमीश वर्मा दे कार दे सारे मीडिया पूरी पोलिवुड इंडस्ट्री दे विच्च सारे चुपी तरीके दे नाल मोहाली पूलिस वल्लों परमीश वर्मा नू फोटिस हस्पताल दे विच्चो ले जाया गया है पर हले तक परमीश वर्मा दे कोई भी खाबर या मीडिया दे स्टेटमेंट कोई भी सामने नहीं आ रही कि ओहो उन्ना दे उते हमला क्यों होया सी ते सारे इडिया वाले इसी उडीक दे विच बैठेने की परमीश वर्मा दे हमला क्यों ते आखिर किस दल्लों किता गया सी कैमरमेन सूरज दे नाल वरुन पट मोहाली